सो हेलो एंड हाई गाइस आज के एक और खतरनाक वीडियो में बाभी से तो मैं आपको बताऊं तो मैं काम करके आ चुका हूँ मुंबई से अपने सहर इंडियन बाइक ड्राइबिंग 3D जी हाँ दोस्तो अबे ये रूख क्यों नहीं रही अबे भाई टेशन निकल चुका है तो गाइस अभी ट्रेन रुक चुकी है और मैं उतर चुका हूँ नीचे वे कौन है ये लोको पैलिट आप लोग देखो टेशन कहां पे और इसने रोकी कहां पे रोल के बीच में चल्दी वहां से हटो तो गाइस मैं आपको बताओं तो मैं इतना ज्यादा आमीर हो चुका हूँ काम करके आया हूँ मुंबई में मुंबई में काम करके आया हूँ आप लोग समझ सकते हो मेरे पास कितना ज्यादा पैसा होगा तो गाइस करोड़ प्लस पैसे बीचे गुम रहे तो आप लोग कह रहे होंगे भाई पीछे केसे कुम रहे है भाई बैग में रखकर कोड़ प्लस रूपी है मेरे पास तो मैं मुंबै से काम करके आ चुका हूँ अपने सहर तो चलते है घर पे तो गाईस उससे पेले तो ये मेरा दोसे में उससे बात करके देखता हूँ अरे भाई केसे हो तुम कहाँ पे थे तुम कहाँ पे थे तुम काम करके आ गए हाँ हाँ भाई मैं आ चुका हूँ यार और भाई बढ़िया हाँ भाई बढ़िया और भाई कितने रुपे छाप दिये करोड प्लस रुपे है मेरे बास इसा मान लो एक करोड़ वीश लाक वगेरा तो भाई यार तु वो काल ले ले में के रहूं प्लीस भाई यार वो काल ले ले तु मुझे बहुत अच्छी लगती है वो कार को को कौन सी कार भाई तुमारे लिए तु जान भी हाजीर है तुम चीट या मस्टेन काल ले लो पढ़ जाएगा किया बात करें वो कितने की आती होगी और इस पोट कार है तुम्हें सकतना लख में जाएगा तु चलोगा इसाब तुम्हें घर पे चलता हूं और भाईग सटना की कार और में देखूंगा अब भाई साब ये सीटी कैसी चेंज हो गई है आप लोग देख और यहां पर बड़ी बड़ी बिल्डिंग ओभी खड़ी हो चुकी है तो यह छोड़ो तो अब चलते हमारे घर पर तो चलो गैस अब में आती को अपने घर पे और गाइस बहुत दिनों के बाद अपना पुराना घर देखने को मिला है और मेरा घर कितना लगजूरिया से और यह घर मैंने कितने रुपे में बनवाया होगा आप लोग बता पाते हैं या नहीं और फिर मैं आपकी कॉमेंट को रिप्लाइ करते हुए बताऊंगा मैंने यह कितने में खरीदा है तो अब गाइस कोई भी दिक्कत नहीं और मैं ट्राइवल करते करते पूरी तरह से ठक ग पशेऑं बन रहा है और गायस अब मुझे याद आएा कि मुझे जी टी मस्टैंग भी लेनी है मैं रुपे कमा कर आ चुका हूर बताओ रुपे कमा कर कोई अमीर बना है बात तो सही है हालो भाइ तुम और जीटी मस्टैंग कर के बारे में कुछ रहे थे और मुझे कर खरि हाँ तो गई सब मुझे चलना एक बंदे के पास और उसी से बात करनी है और उसी के पास जीटीय मस्टेंग कार मिलेगी फाइनली जीटीय मस्टेंग मैं ले लूँगा अभी कि सीटी में किसी ने भी नहीं खरीदी में खरीदूँगा और मैं आ चुका हूँ फूट रुपे कमा कर अंबानी बन कर जी हाँ दस्टो तो अब मैं चलता हूँ फटाक से उस बंदे की मेरे पास अपनी बैक से मैं चलता हूँ फटाक से उस बंदे के पास और उस बंद तो कहीं की थी लेकिन वो बंदा कहां पर गया यह रहा वो बंदा और मैं इससे बात करता हूँ हेलो हेलो हाँ बताओ तुम कौन हो और मेरे दोस्त ने मुझे तुमारे पास भेजा है और तुम तुमारी jtm mr serge car sale करने वाले हो और हाँ मैं अपनी घर्द सेयल करा हुआ और तुम्हें खरीद नी है क्या और हाँ भाई मुझे खरीद नी है तभी तो मैं तुम्हेरे पास आया हूँ और बताओ तुम कितने की बेचोगे फटक से बताओ और मैं खरीदी लेता हूँ ऐसे तो मैं 80 लाख की बैचता हूँ लेकिन तुमारे लिए 70 लाख जाऊ यहा मेरे रिए और तुमारे के रिस्तेदारी चल रही है तुम जुट बोल रहे है वो 7 लाख की है हाँ हाँ और तुम बोलो कितने की बैचोगी और तुम कुछ कम तो करो और कम नहीं हो पाएंगे भाई और कम नहीं हो पाएंगे और भाई ऐसा नहीं होता तुम्हें जा रहा हूँ अच्छा अच्छा रुको रुको तुम मैं तुम्हें 65 लाख में दे दूँगा इससे एक रुपे भी कम नहीं होंगे और अच्छा भाई ठीक है तुम मेरे घर पे भेज देना और मैं तुम्हें पेमेंट कर दूँगा हाँ भाई ठीक है और गाइस मैंने जीटी मस्टेंग कार फाइनल कर दी है और कल या परसो में मुझे जीटी मस्टेंग मिल जाएगी और काफी ज्यादा मज़े आने वाले उसको चला कर और मैं बहुत ज्यादा एक्साइडेड हूँ तो वेट करता हूँ तो मैं मिलता हूँ कल या परसो सो गाइस अभी भाई साब मुझे घर पे कोल आ चुका है कि तुमारी जीटी मस्टेंग कार तुमारे घर पे आ चुकी है और गाइस अभी बाहर खड़ी है तो मैं चलता हूँ अपनी जीटी मस्टेंग लेने के लिए और मैं इसे नहीं दिखाऊंगा और गाइस थोड़ा सा वेट करो मैं आपको अभी दिखाता हूँ कैसी जीटी मस्टेंग कार है और गाइस मेरे पीछे ही वो जीटी मस्टेंग कार खड़ी है और वो आपको अच्छी लगे तो प्लीस भाई दिल से कॉमेंट कर देना और भाई लाइक तो जरूर से कर देना और मेरे पीछे जीटी मस्टेंग कार खड़ी है और मेरे देखोंगा और बहुत मज़ा आजाएगा तो गाईस अब वेट नहीं होता अब मैं आपको जीटी मस्टेंग दिखाता हूँ थ्री तक गिंती गिंते थ्री टू वन तो गाईस आप लोग यह पर देख सकते हैं मेरे सामने जीटी मस्टेंग खड़ी है कार और गाईस यह कार की क्या तगड़ी लग रही बहुत मस्त कार है मैं आपको बता नहीं सकता है मुझे इतनी अच्छी लगती है तो गाईस इसके अंदर बेट कर भी देखते क्या फील आता है और इसको चला कर भी देखेंगे तो चलो गाईस अब मैं इसको चला कर भी आपको दिखाता हूँ इतनी खुश्ची मुझे लगती है तो गाईस मैं आपको बताऊं तो मेरी परसनल फैबरेट कार जीटी ए मस् जोस्तो तो मैं रुपे कमा कर आयाँ तो खर्च करतना तो बनता इना यह पिलिंग नहीं आ सकती इसलिए तो मैं आपको रूपे कमा और खर्च करो अब हैं कर भाईसाब आप लूप चेक करो कितनी तगड़ी काल लगरी और कलर भी चेंज़िंग होते है गाईस ये ब्लेक क किया था और अभी भी में कलर चेंजिंग करने वाला हूं कौन सा करूं मैं ग्रीन कलर की कर लेता हूं गलीन बहुत मस्त लग रही है क्या लुक लग रहा है भाइसाब और बहुत तकड़ी का लग रही ओ येस और ये आपको कैसी लगी फटा-फट भाइसाब कोमेंट करो पता है किसके पास है और गाइस मैं आपको इसको चला कर भी आपको दिखा देता हूं कैसे चलती है और क्या लूख आ रहा है तो में इसका वाइट कलर करता हूं इसमें कुछ अच्छी नहीं लग रही तो अब लग रही है न मिस्टर इंडियन सर के पास केसी कार है वेसी और वाइट कलर की कार और ब्लेक करल की पटी बहुत तगडी लग रही अब चला के देखते हैं तो गैस आप लोग देख सकते हैं ये मेरे सामने जा रही भुगाटी कार तो अब मैं चला दा हूँ अपनी जीटिये मस्टेंग क कार और गैस ये भुगाटी के पिछे ये जीटिये मस्टेंग कैसी लग रही लकिन में भी किसके साथ ये कंपेर कर रहा हूँ तो अब मैं इस जीटिये मस्टेंग की आपको टोप इस्प्रिट दिखाता हूँ और आप लोग चोप जाओ गयो क्या टोप इस्प्रिड है तो गई बच्पन से कमा रहा हूँ तभी तो मैंने कमा कमा कर ये कार खरी दी थी और अभी ये टूटी चुकी है अबे मैं नहीं खेल रहा हूँ मैं जा रहा हूँ बाई बाई दोस्तों तो गैस ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी सस्क्राइब कर दो तो मिलते हम नेक्स वीडियो में